Hello children, today we will learn about direct and indirect speech or narration. Direct and indirect speech. Direct directly कही हुई बात, Indirect speech किसी की कही हुई बात को कहना, वो Indirect Speech हो जाता है। तो इसको समझने के लिए यहाँ पर एक सेंटेंस लिखा है, Rama said Harry is an idle idle boy. ये रमा ने कहा कहा हैरी एक आदर्श लड़का है। अब इसको हमने इनडायरेक्टली ये कहना है कि रमा ने कहा कि हैरी जो है वो एक आदर्श लड़का था। तो Rama said that Harry was an idle boy. ठीक है, तो इस तरीके से कहीं भी बात को हम जब इनडायरेक्टली बोलते हैं तो उसे बोलते हैं Indirect Speech. तो हमारे फर्स्ट सेंटेंस में हमने क्या देखा? First, in first sentence given the exact words used by the speaker, this is called direct speech और नरेशन। एग्जैक्ट वर्ड जैसा कि स्पीकर ने कहा है उसी तरीके से अगर लिखा है या कहा जाए तो वह Direct Speech होता है। और दूसरा सेंटेंस में, ये वाले सेंटेंस में, second sentence, do not give this exact word of the speaker but give only the substance of what he said, this is called indirect speech और नरेशन। सिर्फ उसमें किसी की कही हुई बात को कहना किसी के द्वारा और उसमें जिसमें सिर्फ अर्थ निकले, सेम हूबहू उसी तरीके से ना बोला जाए तो उसको हम बोलते हैं Indirect Speech. तो ये हो गया Direct Speech और Indirect Speech. अब इसको भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। Direct से इनडायरेक्ट जो हम चेंज करते हैं सेंटेंस को Direct और इनडायरेक्ट से, तो उसके कुछ रूल्स होते हैं। उसके लिए हमने, हम क्या करते हैं, सेंटेंस को हम दो भागों में बांटते हैं। रमा सेड जो है पहला, वो रिपोर्टिंग वर्ब हो गया, और रमा ने कहा inverted comma, comma inverted commas में जो है वो रिपोर्टेड स्पीच है। रिपोर्टेड स्पीच जो है वो इन्वर्टेड कॉमा में। तो जब हम Direct से इनडायरेक्ट में सेंटेंस को बदलते हैं तो हम रिपोर्टिंग वर्ब को देखते हैं कि कौन से टेंस में है। तो इसमें रूल लिखा हुआ है, rule for changing direct speech into indirect speech. Rule number one है, if the reporting verb is in the present और future tense, the verb in the reported speech is not changed at all. अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में है या फ्यूचर टेंस में है, यहाँ पर तो ना प्रेजेंट में है ना फ्यूचर में, ये पास्ट में है, तो जो रिपोर्टेड स्पीच है वो बिल्कुल भी नहीं बदलती, लेकिन यहाँ बदली है। देखो यहाँ पर बदली थी जब हमने इनडायरेक्टली बोला था कि Rama said that Harry is था, यहाँ पर वॉज हो गया एन एन आइडल बॉय ठीक है? वर्ब बदल जाती है। तो हम अब प्रेजेंट रिपोर्टिंग वर्ब जब प्रेजेंट में है और फ्यूचर में है, उसको यहाँ पर देखेंगे। जैसे यहाँ पर रिपोर्टिंग वर्ब है, जैसे द टीचर सेज सेज से हमें पता चल रहा है कि वह प्रेजेंट टेंस का वाक्य है। ठीक है? टीचर कहते हैं टीचर कहते हैं the boy will lazy boy was lazy लड़का आलसी था, है ना? अब इसको हमने इनडायरेक्टली बोलना है, कहीं भी बात को कह रहे हैं हम तो Indirect Speech में the teacher says that the boys was lazy teacher कहते हैं कि बॉय आलसी लड़का था, लड़का नहीं, लड़का आलसी था, लड़का आलसी था। तो कहीं भी बात को हमने इनडायरेक्टली कहा तो ये हो गया Indirect Speech और ये Direct Speech। और अंतर क्या है, अगर ये प्रेजेंट टेंस में है तो कोई भी चेंजेस नहीं होता है। इन्वर्टेड कॉमाज और कॉमा को हटा करके हम दैट लगा देंगे, इसमें इन्वर्टेड कॉमा Indirect Speech में नहीं आएगा। जब हम डायरेक्टली स्पीच को कहते हैं तभी हम उसमें इन्वर्टेड कॉमा, किसी की कही हुई बात को जब रखा जाता है तो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर उसकी रिपोर्टेड स्पीच रखी जाती है। ठीक है, अब है Direct का दूसरा सेंटेंस अगर हम देखते हैं, the headmaster says Mary will fail. Headmaster कहते हैं कि मैरी अनुत्तीर्ण हो जाएगी, जाएगी है ना, विल है, लेकिन यहाँ पर हमने इसको नहीं देखना है, रिपोर्टेड स्पीच को नहीं देखना है, हमने देखना है ओनली रिपोर्टेड वर्ब को। हमने इसको बताया है ना कि पहला वाला जो होता है रिपोर्टेड, रिपोर्टिंग वर्ब होता है और दूसरा जो है वो होता है रिपोर्टेड स्पीच। तो रिपोर्टिंग वर्ब हमारी सेज है, यहाँ पर वर्ब देखेंगे, जब भी हम टेंस पता करना होता है तो हम क्या देखते हैं, हम उसमें वर्ब देखते हैं। वर्ब कौन से क्या है, सेज है, सेज है ना, तो हमने प्रेजेंट टेंस का वाक्य है, हमने देखा था वर्ब में ऐसी आई एस लगा देते हैं। तो हमने अब जब इसको इनडायरेक्टली बनाए, बनाएँगे, the headmaster says that Mary will fail, बाकी देखो सेम सेम चीज है, लेकिन यहाँ पर दैट लग गया। हेडमास्टर कहते हैं कि मैरी फेल हो जाएगी, है ना। तो अब दूसरा वाक्य है Ashok will say dinner is ready. अब देखो डिनर इज रेडी, रिपोर्टेड जो स्पीच है वो डिनर इज रेडी वो प्रेजेंट टेंस में है, लेकिन जो रिपोर्टिंग वर्ब है देखो यहाँ पर, फिर हमने रिपोर्टिंग वर्ब पे ही ध्यान देना है, वो हमारी यहाँ पर फ्यूचर टेंस में है, है ना। कहेगा अशोक कहेगा डिनर तैयार है। तो अब इसको हम इनडायरेक्टली बोलते हैं तो क्या बोलेंगे? Ashok will say that dinner is ready. तो हमने ये दे, देखा है पहले नियम कि अगर सेंटेंस प्रेजेंट टेंस में है या फ्यूचर टेंस में है, अगर रिपोर्टिंग वर्ब रिपोर्टिंग वर्ब अगर प्रेजेंट टेंस में है या फ्यूचर टेंस में है तो उसमें कोई भी अंतर नहीं आता है जब हम Indirect Speech बनाते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो फ्यूचर टेंस में है, तो हमारी ये जो वाक्य है वो इसी प्रकार से रहेगा। हम दैट लगा देंगे, इन्वर्टेड कॉमास को हटा देंगे। तो अब है दूसरा डायरेक्ट में, the teacher will say Ashok will not pass. अब रिपोर्टिंग वर्ब हमारी किसमें है? फ्यूचर टेंस में है। रिपोर्टिंग वर्ब हमारी फ्यूचर टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच जो है will not pass, ये हम देखेंगे कैसे बदलेंगे। तो the teacher will say that, inverted comma हटा दिया, अशोक विल नॉट पास। क्यों अंतर नहीं किया, कोई भी चेंजेस नहीं आया है, क्योंकि यह जो रिपोर्टिंग वर्ब है वो फ्यूचर टेंस में है। तो नियम हमने देख लिया है, प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस में अगर रिपोर्टिंग वर्ब है तो हम उसमें कोई चेंज नहीं करेंगे। अब डायरेक्ट जैसे दूसरा वाक्य हम देखते हैं, he says they have done their work. अब ये भी सेज फिर से रिपोर्टिंग जो वर्ब है वो किसमें है? प्रेजेंट टेंस में है। सेज लिखा हुआ है ना, तो ये प्रेजेंट टेंस में है। तो ये सेम उसी प्रकार से इनडायरेक्ट में हम स्पीच हम इसका बनाएँगे, he says that they have done their work. Okay, अब नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं, डायरेक्ट स्पीच है। अब Sarla will say she she is learning her lesson. Sarla will say, अब ये रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो फ्यूचर टेंस में है और रिपोर्टेड स्पीच को हम कैसे बदलेंगे, तो क्यों कोई बदलाव नहीं होगा, रिपोर्टेड स्पीच वैसी रहेगी जैसे हमारी डायरेक्ट में है। इनडायरेक्ट में हम जब इसको बदलेंगे तो कहीं भी बात को हम दोबारा कहेंगे तो हम उसी तरीके से कहेंगे जैसा डायरेक्टली कहा गया है। तो सरला विल से दैट आ जाएगा, she is learning her lesson. Sarla कहेगी कि वह अपना लेसन सीख रही है। यहाँ पर भी she is learning her lesson, वह अपना लेसन सीख रही है। सरला कहेगी वह अपना लेसन सीख रही है। इनडायरेक्ट क्या होगा, सरला कहेगी कि वह अपना लेसन सीख रही है। तो ये अंतर होता है जब हम डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं स्पीच में, तो इस तरीके से हमारा रूल्स लगते हैं। तो हमने डायरेक्ट एंड Indirect Speech में ये जाना कि एग्जैक्ट कही हुई बात को हम अगर लिखें या कहें तो डायरेक्ट स्पीच हो गया, और अगर किसी की कही हुई बात को कहना या लिखना उसको हम बोलेंगे Indirect Speech या इनडायरेक्ट नरेशन। और इसको भी हम दो पार्ट्स में करते हैं। तो जो कहीं भी जो पार्ट पहला पार्ट होता है कहा, तो वो रिपोर्टिंग वर्ब होती है, और अगर जो आगे जो कही भी बात है, जो उसने कही है स्पीकर ने, जो स्पीकर ने कही है, वो हो गई रिपोर्टेड स्पीच और उसका रूल क्या है कि अगर रिपोर्टिंग वर्ब अगर ये रिपोर्टिंग वर्ब रिपोर्टिंग वर्ब जो है वो प्रेजेंट या फ्यूचर टेंस में है तो जो जो रिपोर्टेड स्पीच है, वो उसमें कोई भी चेंज नहीं आता है, जो कि हमने यहाँ पर देखा कि रिपोर्टिंग वर्ब्स किसमें थी। यहाँ पर प्रेजेंट टेंस में थी, यहाँ भी प्रेजेंट टेंस में थी सेज वर्ब को देखते हैं, यहाँ पर will say है ना? Will say है तो ये फ्यूचर टेंस में आ गया तो इसमें भी कोई चेंज नहीं आया, और will say ये भी फ्यूचर टेंस में था तो हमने, जब हम इसमें, हमने ये देखा कि जब हम Direct से Indirect Speech में हम सेंटेंस को बदलते हैं तो हम रिपोर्टिंग वर्ब को देखेंगे कि अगर वो प्रेजेंट टेंस में या फ्यूचर टेंस में है तो उसमें चेंज कुछ पे नहीं आएगा, जैसा है वैसा ही हम उसको यूज करेंगे, कहीं भी बात को उसी तरीके से कहेंगे। और अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि पास्ट टेंस अगर होता है तो कैसे नियम बदलते हैं। कई नियम हैं इसके। अभी हमने पार्ट वन पढ़ा है Direct और Indirect Speech का। Okay thanks.